हेलो गाईज, इस में सौर मन्ना, वेकम बैक तो मैं चैनल, जैसे सी जारकर्ण स्टाफ सेलेक्शन द्वारा एक नया रिकूट में जारी किया गया है, जैसे कि इसका इलिजिबिलिटी क्या रहेगा, कितने सीट स रहेंगे, है ना, कितना सैलरी आपको मिलेगा, और सिलिबस र यह फार माति हमसे, शेर करने है बालो, ठीक है, वीडियो को लास तक जरूर दिखेगा, और अगर वीडियो का चले है, वीडियो को जो लाइक किज़ेगा, जादा जादा शेर किज़ेगा, और सबस्क्राब करने ना भूलिएगा, तो चलिए, मैं आपको यह बॉक्स में दिया रहेगा ठीक है तो सबसे पहले यहां पर यह भी यह नोटिफिकेशन दिया है कि जो कि यहां पर लिखा हुआ कि जो फॉर्म फिलप है वो आपका लॉगिंग जो कि jsc.nic.in में आपका ओन्लाइन फॉर्म फिलप स्टार्ट हो जाएगा ठीक है तो इसका जो परिक्षा शूल्क है वो आपका 100 रुपे लगे है ठीक है और जहारकन राज्या के अनुसूचित जाती वालों के लिए 50 रुपिया लगेंगे ठीक है और यहां यही सब चीज दिया हुआ है ठीक है और एक चीज मैं आपको बता दू अगर आप अगर आपका पैसा वगरा क सब कुछ मेंशन किया है ठीक है उसके बाद अब बात करते हैं कितना कितना सीट्स है जैसे कि यहां पर आपको सीट्स वगरा दिख रहा होगा हर एक ब्रांच का जैसे जिन्होंने कनेया अभियंत्रा यांत्रीक प्याजल एवं सवच्छा था विभाग से जलोंग अपलाइ दिया रहेगा तो आपको बद बगरा सेलेट करने का ओप्शन मिले का ठीक है तो यह सब सीट्स वगरा दिया हो है आप एक बार खुद से जेक कर सकते हो कि जनरल में कितना सीट्स है सब कुछ इसमें मेंशन किया गया है ठीक है तो जब और मैं अगर नीचे आता हो तो यहां प्राफ दिविश्व विद्धाल या तो संस्थान से लिक्ट्रिकल ट्रेट से जिन्होंने डिप्लोमा या तो आईटिया किया हो तो उनके लिए यह है ठीक है जिन्होंने पाइपलाइन इंस्पेक्टर से जो करना चाहते उनका जो सालेडी वो 19,900 से 63,000 का सालेडी आएग यहां पे सब कुछ दिया जिन्होंने अपना डिप्लोमा कम्प्रीट कर चुक है मेकानिकल से जो की AICT अप्रूवड होना चाहिए वो होना जरूरी है ठीक है और जिन्होंने इलेक्ट्रिकल से डिप्लोमा किया है उनका जो सालेडी है वो आपका 35,400 से लेक है एक लाग 12,000 तक का जिन्होंने डिप्लोमा किया है इलेक्ट्रिकल से वो भी AICT अप्रूवड होना जरूरी है तो वैसे यहां पे सब कुछ दिया हुआ है आप एक पास जब आप नोटिफिकेशन परो कि यहां पे सारक चीज मेंशन रहेगा ठीक है जिसका सालेडी है 35,000 से लेके एक ल आपको एक बार पढ़ लेना होगा ठीक है आपको सारक चीज में डाउट क्लियर हो जाएगा ठीक है तो यहां पे सारक चीज आपका मेंशन किया हुआ है उसके बाद यहां पे जो आयू शीमा है जो मिनिमम है वो 18 वर्स होना चाहिए और अधिकतम जो है मैक्सिमम एज जो ह वर्क वालों के लिए 25 वर्स तक होना चाहिए बीपिसी वान बीपिसी टू पूरुष वालों के भी थाटी से hard होना चाहिए और महीला उनके लिए 37 तक उनका 38 वर्स तक होना जरूरी है और अनुसूची जाती अनुसूची जन जाती पुरुष एवं महिला जो कि STAC करडिगरी से बिलोंग कर रहा हो उनका 40 वर्स तक होना जरूरी है तो यह सब चीज मेंशन किया हुआ है और और यहां पे जब आप और भी नीचे आ होगे तो यह 25 मेंस से स्टार्ट होने वाला और 24 जून तक इसका लास्ट डेट है ठीक है यहां पे सब कुछ डेट बगरा दिया हुआ है तो यह सब आपको जानना जरूरी है एक्जाम जो आपका CBT मोड में एक्जाम कंडर्ट करवाया जाएगा ठीक है और यहां पे एक्जाम जो आपक डा अगाए तो यही सब चीश डिया हुआ है पत्रवान जो अभी जो पाठवान एग्जाम होगे जिसमें से दो घंटा के एग्जाम होगा 120 과오र्श को समाण़ अभ्यांतरिकिकर से अस्छी को अगे और स Hauptra 2 होगा जो कि 120 questions रहेंगे दो घंटा का exam होगा जो अपना-पना जिस प्राहँ से बिलोग करते हैं उस प्राहँ से related ही questions बगएर पुछेंगे और यहां पे सारा syllabus बगएर सब कुछ यहां पे दिया होगा है अगर आप PDF को download करोगे तो यहां PDF में सारा syllabus बगएर मिल जाएगा इसे later आप को पढ़ना होगा ठीक है तो उमीद करता है अपका start or clear हो चुग है और cut-off के बारे में बात के रहा है अनारेक्षी मिलब जो जेनरल काडिगरी से बिलोग करते हैं कम से कम 40 प्रदीश्यत होना जरूरी है जो STAC category या तो महीला जो है उनका 32 BC1 से जो बिलोग करते हैं उनका 34 और BC2 से जो बिलोग कर रहे हो 36.5 होना जरूरी है आदिम जन जाती और जातो EW से जो बिलोग कर रहे हो उनका 40 होना जरूरी ठीक है तो यहां पर सारा चीज मेंशन किया हो आप एक बढ़ लीजिए एक बार और अगर आपको कुछ भी डाउट लगे है कुछ भी डाउट ल अगले कंटेंट के साथ चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर ली जगा जैसी सिस रिलेटेड और भी अप्लेट्स पाने के लिए थैंक यू